आप सभी Future Chartered Accountants का एक बार फिर से स्वागत है सवालों की आर्टिकलशिप में, which is neither mandatory और डमी, जस्ट डू इट। चलते सीधे सवाल के ऊपर। सवाल क्या है? सवाल ये है, ये सवाल है कि क्या यही सवाल है? यस। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले सीधा चलते अपने क्वेश्चन के, आखिरकार क्वेश्चन में क्या क्वेश्चन है, आखिरकार क्वेश्चन क्या पूछना चाहता है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड बना रहा हूँ। सवाल क्या है बेसिकली, क्वेश्चन से अच्छा सवाल लगता है ना, सवाल क्या है वो बताओ। सवाल ये कि how will these property plant and equipment, जो अपना है Ind AS 16 वाला, be depreciated in CFS of MNC limited. MNC क्या है, कौन सी कंपनी है, ऊपर देखेंगे। प्रिपेयर्ड एज पर Ind AS, बोल रहा है कि CFS जब बनाएंगे एमएनसी का एज पर Ind AS, तो फिर कौन से मेथड से हम, आई I mean mean, कैसे हम लोग डेप्रिशिएट करेंगे पीपीई को, बेसिकली मेथड के ऊपर डिस्कशन है। So PQR Limited is the subsidiary, भाई साहब ये बाप है और ये बेटे हैं, ऐसे बोल सकते हैं, parent and subs. In the stand alone financial statement SFS में prepared in accordance with the Ind AS, PQR Limited has adopted, PQR ने SLM adopt कर लिया है और MNC Limited ने अडॉप्ट कर लिया WDB, बधाई हो, सबकी अपनी चॉइस है भाई। फॉर डेप्रिशिएटिंग वही PP as per Ind AS hundred and T, hundred and T नहीं, hundred and ten CFS, that is consolidated financial statement, a parent shall prepare a CFS using uniform. अब बोल रहा है कि Ind AS 110 बोलता है कि CFS prepared होना चाहिए using uniform accounting policies, accounting policies. So for all like transactions and other events in the similar circumstances. तो भाई साहब पहली बात तो ये कि जो नहीं, वो नहीं, सॉरी, तो आंसर क्या होगा? आंसर ये है कि Ind AS 16 क्या बोलता है, चेंज इन अकाउंटिंग एस्टिमेट बोला जाएगा या फिर चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसीज बोला जाएगा। पहली बात तो as पर Ind AS 16, that is property plant and equipment, आप अगर Ind AS follow कर रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, मतलब जो क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है इसके हिसाब से change in method of depreciation is change in accounting estimate माना जाता है।
क्लियर है ना कि चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसीज। तो यूनिफॉर्मिटी तो बनी हुई, इसमें चेंज का तो कोई बात नहीं, मतलब ये तो एक एस्टिमेट चेंज है, पॉलिसी बोल के कुछ इसमें तो आया ही नहीं। ओके, तो as per Ind AS 16 this is not, this is not change in policy. अब ये कौन सी बातों पे डिपेंड करता है, ये बहुत सारी बातों पे डिपेंड करता है कि उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, किस टाइप का प्रोडक्ट है, मैनेजमेंट क्या सोच रहा है उसकी ड्यूरेबिलिटी को लेके, और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसको वो लोग देखते हुए कितने दिन में वो कंजम्पशन उसका होगा। मान लो कि एक, अ, मशीनरी खरीद के आती है और वो मशीनरी का जो, अ, लाइफ है, मतलब वो मान लो 16,000 प्रो-, मतलब प्रोडक्ट डिलीवर कर सकती है, फिर उसके बाद वो उसका यूज़ नहीं होगा। तो 16,000 शायद वो एक साल में बना ले, एक महीने में बना ले, तो उस हिसाब से वो डेप्रिसिएशन चार्ज करेगा। तो उस हिसाब से वो अपनी, अ, मतलब उसके, अ, डेप्रिसिएशन को चार्ज करेगा। उसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स के ऊपर है, उससे वो कब कब बेनिफिट ले रहा है। मान लो कि 1 लाख का शेयर, I mean मैं, मैं जैसे 16,000 का मैं बात कर रहा था, तो जितना वो यूज़ करेगा, जिस ईयर में वो बेनिफिट लेगा, उस उसके हिसाब से वो अपना डेप्रिसिएशन को रखेगा। That's it. So accordingly इस क्वेश्चन में क्या होगा, इस क्वेश्चन में जो इनका सब्सिडरी है और जो पेरेंट कंपनी है may follow different methods of depreciation depending on depending on their consumption, expected pattern of consumption. अगर मतलब बुक की लैंग्वेज लिखना है तो एक्सपेक्टेड पैटर्न ऑफ कंजम्पशन और फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट।
बेसिकली जवाब तो आपको यहीं पे मिल गया कि चेंज इन एस्टिमेट है तो उसके हिसाब से पॉलिसी का चेंज नहीं माना जाएगा, दोनों कंपनी अलग-अलग फॉलो कर सकती हैं। सो दैट्स इट। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना और अपनों का ज़रूर ख्याल रखें during this period. And if you haven't subscribed to the channel, एक नीचे टैगलाइन चल रही होगी, that is the joke, okay, don't take it seriously, but please do hit the subscribe button, it's really really important if you do. Hmm? Bye.